Hello everyone, this is Dr S K Singh. Actually थोड़ा सा डिले हो गया बिकॉज uh, कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, है ना, वो भी इसमें कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई। Now fine. So hello hi, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सब और कैसे चल रही है आपकी तैयारी? uh, अब से हम लोग इस सेशन को शिफ्ट कर रहे हैं बारह बजे, डेली बारह बजे अब क्लास हुआ करेगी, बारह बजे दोपहर को, बारह बजे दोपहर को क्लास हुआ करेगी डेली टिल योर एग्ज़ाम, है ना, टिल योर एग्ज़ाम। उसमें हम One Shot लेंगे, NCERT word to word कराएंगे, एवरीथिंग। सो, uh, कल नहीं परसों से हम बारह बजे रेगुलर आपसे रूबरू करेंगे और uh, बहुत मज़ा आएगा। पहली दफ़ा इस सेशन में आए हैं तो इस Subscribe button ज़रूर दबा दीजिएगा, बेल आइकन में ऑल दबा दीजिएगा। और uh, आपको नोट्स मिल गया होगा, rapid revision notes, rapid revision two point two notes मिला होगा, यस और नो? सबको मिल गया है रिवीजन नोट्स? यस। तो टेलीग्राम से ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा ताकि आप रिवीजन कर पाएँ, बेहतर से रिवीजन कर पाएँ। चैप्टर वाइज हम हर दिन आठ बजे अनअकैडमी पे फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं, आप सबको ज़रूर आना चाहिए। और बीस तारीख से हमने ये मुहिम स्टार्ट किया है और हर एक ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे को दस बजे पी वाई क्यू भी करते हैं अनअकैडमी के ऊपर। मेरा बैच जा रहा है, इसको बहुत पॉपुलर डिमांड पे उसे एक्सटेंड करा गया है, है ना। तो महासंग्राम बैच है जो अनअकैडमी के जितने भी दिग्गज टीचर हैं, एजुकेटर हैं, आपको पढ़ाएंगे और आपके सिलेबस को बहुत ही जल्दी ख़त्म करेंगे। आपको कोड पता ही है, कोड Dr S K Singh लगाना है। अगर आप इस कोड को लगा देंगे तो आप जो हैं बेहतर से बेहतर कर पाएंगे, आपका सिलेक्शन निश्चित ही इम्प्रूव हो जाएगा और आप सेलेक्ट होंगे ही होंगे, इसमें कोई भी शक नहीं है। तो आइए चलते हैं सीधा Cell Cycle की तरफ लिए चलते हैं और स्टार्ट करते हैं Cell Cycle से कि क्या होता है Cell Cycle. ठीक है, तो देखिए Cell Cycle का डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है कि the sequence of the event by which the cell duplicates its genome, मतलब अपने आ, अपने आ, आ, मतलब कि जीनोम को डुप्लीकेट करते हैं। जो डीएनए से डीएनए बन जाते हैं, आरएनए से आरएनए, मतलब उसका जीनोम में डुप्लीकेशन होता है। Synthesis of other constitute of the cell and eventually divided into the daughter cell is called cell cycle. इसी को हम Cell Cycle कहते हैं। This is the definition. So what is the main criteria of cell cycle? क्योंकि हमारे शरीर में Cell Cycle चलता रहता है, माइटोसिस मियोसिस होता रहता है। माइटोसिस बेसिकली जितने भी इंजर्ड सेल होते हैं, हमें जब चोट लग जाती है, ठीक है, हमें चोट लग जाती है तो उसको हील करने के लिए माइटोसिस वाली प्रक्रिया होती है। और जितने भी हमारे जर्म सेल होते हैं, है ना, जर्म सेल होते हैं, उनमें ज़्यादातर मियोसिस की प्रक्रिया देखी जाती है। So cell division is very important process of all the living organism. और ऐसे ही हमें पता चलता है कि कौन सा लिविंग ऑर्गेनिज्म है। लिविंग ऑर्गेनिज्म में हमेशा से सेल डिवीजन वाली प्रक्रिया होती रहती है। Cell replication, cell growth also take place. So DNA replication, cell division, DNA replication, cell growth होता रहता है और यही एक लिविंग को लिविंग बना के रखता है, राइट। सेल सेल साइकिल का डेफिनेशन आपने देख लिया। So DNA synthesis occur only during the one specific stage of the cell cycle. और कमेंट करके बताइएगा कि डीएनए का सिंथेसिस सेल साइकिल के कौन से फेज में होता है। और आप सबको पता है, yes this is called, yes please everyone, Tania, Pinky, Utkarsh, Muskan, yes please बताइए, Avneet, Pinky, this is the S phase of the cell cycle, S phase of the cell cycle. The replicated chromosome DNA are then distributed to daughter nuclei of the complex, uh, complex series of event during the cell division, and this event are themselves under the genetic control. और जितने भी सेल डिवीजन होते हैं they are under control the genetic, मतलब जीन ही इसे कंट्रोल करता है। इवन आपको पता होगा कि कैंसर्स के अंदर, कैंसर के अंदर जो सेल डिवीजन है, सेल डिवीजन है वो अनकंट्रोल हो जाता है। सेल डिवीजन क्या हो जाता है बेटा? अनकंट्रोल हो जाता है। और अनकंट्रोल के वजह से ये इसका डिवीजन लॉस हो जाता है और फटाफट जल्दी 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 ये डिवाइड होने लगता है and they lead to the tumour, they lead to the tumour. ठीक है, बाकी नॉर्मल सेल, जितने भी हमारे नॉर्मल सेल होते हैं, ध्यान दीजिएगा प्लीज, जितने भी हमारे नॉर्मल सेल होते हैं, नॉर्मल सेल में जो सेल डिवीजन होता है, नॉर्मल सेल में जो सेल डिवीजन होता है वो कंट्रोल्ड मैनर में होता है, कंट्रोल्ड मैनर में होता है। And this is achieve by, yes please comment, comment करके आंसर बताइएगा, this is achieve by the gene, this is achieve by the gene. तो नॉर्मल सेल में जीन अचीव होता है। यहाँ पे वो जीन का कंट्रोल जो होता है that is loss of control of control of gene, uh, toward the cell cycle, toward the cell division, you can say cell division. इसलिए जो है अनकंट्रोल तरीके से सेल डिवीजन होता है and the lead to the tumour. This is very important. मुझे लगता है कि इससे असर्शन रीजन आ सकता है और सेल साइकिल को कैंसर से कोरिलेट किया जाता है, क्योंकि अब एनटीए वाले बहुत चालाक हो चुके हैं, अब क्वालिटी क्वेश्चन पूछते हैं। और मैंने देखा है और आपने भी देखा होगा कि एक एक मतलब कि चैप्टर, जो चैप्टर है उस चैप्टर से क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, वो इंटरलिंक करके क्वेश्चन पूछते हैं। तो तभी आप कर पाएंगे जो NCERT के हर एक लाइन को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो लास्ट का जेनेटिक कंट्रोल वाला समझ में आ रहा होगा आपको, है ना, इसलिए मैंने ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हैं और ये सारा नोट्स एक एक चैप्टर NCERT का मैं टेलीग्राम के ऊपर शेयर करूंगा आप सबको।
ताकि जब आप सोने जाएं तो मेरे उस PDF को रीड कर लें एक एक चैप्टर, क्योंकि NCERT बुक देख के ही डर लगता है, तो एक एक चैप्टर को टुकड़े टुकड़ों में डिवाइड किया है जिसे आप PDF के द्वारा डाउनलोड कर सकते हैं, मेरे टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। So start with the phases of cell cycle, but before that we are talking about the duration of the cell cycle. और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है मुझे लगता है ईस्ट का। ईस्ट का जो सेल डिवीजन होता है वो 90 मिनट में सेल Cell Cycle 90 मिनट का हो जाता है। और जितने भी ह्यूमन सेल के ह्यूमन सेल्स होते हैं वो हर एक 24 घंटे में अप्रॉक्स 24 घंटे के अंदर में रिपेयर हो जाते हैं। तो ह्यूमन सेल के अंदर जो Cell Cycle होता है एवरी 24 आवर्स का होता है और ईस्ट के अंदर करीब 90 मिनट का होता है। हर एक ऑर्गेनिज्म का सेल डिवीजन का ड्यूरेशन अलग अलग होता है, ठीक है। फेजेस की बात करें तो फेजेस की अगर बात करें, फेजेस ऑफ Cell Cycle या phases of cell division, cell division, तो सेल डिवीजन के बेसिकली दो फेजेस होते हैं, as you know early. Yes please comment करके बताइए कौन कौन से फेज होते हैं। एक को कहा जाता है एम फेज, और पहले हम बोलते हैं इंटरफेज जो कि सबसे लंबा फेज होता है, इंटरफेज, ठीक है। और एक होता है हमारा M phase, M phase that is called mitotic phase, ठीक है, एम फेज होता है। इंटरफेज जो होता है हमारा, this is the longest phase, this is the longest phase, longest phase. और इसे फर्दर डिवाइड किया जाता है G one, G G naught, G naught और एस फेज में। एम फेज को डिवाइड किया जाता है वही prophase, prophase, anaphase. Yes please बताते रहो बेटा, कमेंट करके बताओगे, जितना लिखोगे उतना आएगा। एनाफेज, सॉरी प्रोफेज के बाद हमारा आएगा मेटाफेज, सॉरी प्रोफेज के बाद हमारा आएगा metaphase, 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 anaphase, anaphase, telophase, telophase. तो ये कैसे याद रखेंगे, तो I pass my AIIMS test, है ना, AIIMS टेस्ट। तो आई का मतलब होगा इंटरफेज, इंटरफेज, पी मतलब होगा हमारा, उसके बाद आएगा हमारा प्रोफेज, फिर एम मतलब होता है मेटाफेज, फिर ए मतलब होगा एनाफेज, एनाफेज, एंड टी मतलब होता है टीलोफेज, टीलोफेज, है ना, टीलोफेज। समझ गए? तो ये फेजेस होता है। तो यहाँ पे यही सारा चीज़ लिखा हुआ है कि दो फेजेस होते हैं, इंटरफेज और M phase, which is called mitotic phase. अच्छा, इसमें से एक्चुअल सेल्स डिवीजन कौन सा होता है, कोई बता सकता है? हम्म, Sangam, Kiran, Swati, blood vessel of doctor S K Singh, Durgesh, बता बेटा। <clears throat> Actual phase of cell division is, this is called actual phase of cell division. This is called actual phase of cell division, actual phase of cell division. So M phase represented the phase when the actual phase of cell division, ठीक है, तो actual phase of cell, cell division is M phase is represented the when the actual cell of cell division or mitosis occur and interphase represent the between the two successive M phase. तो हर एक 24 hour average duration of cell cycle in human cell, अभी हमने देखा भी था, and cell division proper last about an 1 hour. Interphase जो होता है सबसे लंबा फेज होता है, पूरे साइकिल का करीब 95% टाइम ये ले लेता है। पाँच परसेंट में, पाँच परसेंट में सिर्फ और सिर्फ हमारा एम फेज होता है जो ओरिजिनल है। आप देख सकते हैं ओरिजिनल है, यानी शादी एक ही दिन होगी, शादी के पहले वाला जो सारा फेज है बेटा वो इंटरफेज है। इसमें डिसाइड होता है कि, अ, दुल्हन कौन सा लहंगा पहनेगी, कौन सा कलर आजकल ट्रेंडिंग है, दूल्हा क्या पहनेगा, दुल्हन के मम्मी क्या पहनेगी, दुल्हन का पिताजी क्या पहनेंगे, उसके भाई क्या पहनेंगे, बहन क्या पहनेगी, सारा चीज़ चलता है। तो इंटरफेज, तो शादी के पहले वाला फेज इंटरफेज और शादी वाला दिन एम फेज। शादी के बाद कोई नहीं पूछेगा भाई, कूट के फेंक देंगे। तो cell division, uh, proper last for only about an hour and interphase last more than 95% of duration of the cell cycle. पूरा 95% मतलब ये रहता है। 5% में बेचारा एम फेज काम चलाता है, 5% में खाली एम फेज काम चलाता है, ठीक है। तो M phase start with the nuclear division. M phase किससे स्टार्ट होता है? न्यूक्लियर डिवीजन से स्टार्ट हो जाता है। And corresponding the separation of daughter chromosome. तो इसके लिए दो चीजें होती हैं, वन इज कॉल्ड कैरियो, कैरियोकाइनेसिस। अब देखिए काइनेसिस का मतलब क्या होता है बेटा? काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन, है ना। और कैरियो का मतलब क्या होता है? कैरियो का मतलब कैरी मिनाटी नहीं वे, कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस। तो that is called division of, division of nucleus. Nucleus का डिवीजन हो रहा है, उसको हम कैरियोकाइनेसिस कहते हैं। ऐसे ही एक होता है साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है? साइटो का मतलब होता है सेल डिवीजन, ठीक है, सेल, साइटोप्लाज्म, है ना, सेल कहना सही नहीं है, साइटोप्लाज्म कह देते हैं, साइटोप्लाज्म। और काइनेसिस का मतलब आपको पता ही है, काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन, तो यानी division of cytoplasm, division of cytoplasm, right. So karyokinesis is division of nucleus, cytokinesis division of cytoplasm. Interphase are called resting phase. और इंटरफेज को तीन हिस्सों में डा-, बांटते हैं, G one phase, एस फेज और जी टू फेज। आइए समझते हैं जी वन में क्या होगा। इसके फेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, जी वन में क्या हो रहा है, जी टू में क्या हो रहा है, है ना। तो जी वन से शुरू करते हैं। जी वन में क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं, जीवन में, हमारे जीवन में क्या-क्या चीज़ें चल रही है। बस परेशानी चल रही है, NEET चल रहा है, है ना, और कितने साल हो गए क्रैक नहीं हो रहा है। तो G one correspond to the interval between the, this is the interval between the mitosis and initiation of DNA replication. ये माइटोसिस का इंटरवल है, मैंने मूवी में बीच में इंटरवल मिलता है, जाओ है ना, पानी वानी पी लो, अगर आ रही है तो हल्के हो जाओ, इंटरवल है बस। Mitosis and initiation of DNA replication. अगर इंटरवल ना मिले ना, लोगों के यूरिनरी ब्लैडर फट जाएंगे सही में, इतना ये लीन हो जाते हैं, है ना। ये देखना चाहते हैं कि लड़के की शादी उस लड़के से हो रही है नहीं हो रही है, और जबकि शुरुआत में ही बोल दिया जाता है सारी चीज़ें काल्पनिक है, फिर भी हद होती है भाई साहब। तो during the G one phase of cell cycle metabolically active cell and continuous growth but does not replicate DNA. This is very important. अभी क्वेश्चन भी कराया था मैंने, ठीक है, आठ बजे क्वेश्चन भी हमने करा था अनअकैडमी के ऊपर इसी से। G one phase the cell is metabolically active but इसमें डज नॉट डीएनए रेप्लिकेशन नहीं होगा। डीएनए रेप्लिकेशन किसमें होगा बेटा? एस फेज में होगा। एस बोले तो सक्सेस, एस बोले तो S K Singh. तो सिंथेटिक फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होता है। तो एस फेज में हमारा क्या होगा बेटा? एस फेज में डीएनए सिंथेसिस और रेप्लिकेशन इज टेक प्लेस। वही चीज को मार्क कर रहे हैं जो पूछा जाएगा, उसी चीज को बार बार दोहराया जाएगा, क्योंकि रात को ये सोते समय एक बार स्क्रॉल करना है ना, रील स्क्रॉल करने से फायदा नहीं है, स्क्रॉल करना। तो during this time amount of DNA per cell is double, है ना, इस टाइम में डीएनए क्या हो जाएगा? डबल हो जाएगा। And if the initial amount of DNA is denoted two C then it become four C in S phase of the cell cycle. However there is no change, however there is a no, no increase, no increase the chromosome number. Chromosome number ज्यों क्या त्यों रहेगा, उसमें कोई भी इंक्रीमेंट देखा नहीं जाएगा। Two N become two N, two N become two N, two N become two N, N में कोई बदलाव नहीं आएगा। समझ में आएगा सबको? ठीक है, समझ में आ गया, great. Animal cells during the S phase DNA replication begin in the nucleus and centriole duplicate in cytoplasm, and during the G two phase of protein synthesis and preparation of mitosis while the cell growth continue. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो DNA replication start in nucleus, completed in nucleus, इसका प्रोडक्ट जो होता है वो डीएनए ही होता है, which is again present in nucleus, but the transcription start in a nucleus but ended in cytoplasm, because the transcription का जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है?
एमआरएनए होता है। अब देखिए इस छोटे से NCERT को बड़ा करके बनाए हैं ताकि आपके दिमाग के अंदर छप जाए कि how the plant and animals continue to grow in their life. Do all cell in plant divided, uh, uh, divided in time, and do you think the cells continue to divide in all, uh, plants and animals? Can you tell the name of the location and tissue having the cells that divided all their life in the higher plant? Do you animals have the similar meristematic tissue? No, no, no. Plant हमेशा डिवाइड होता है because the meristematic tissue are present. And meristematic tissue कहाँ होता है बेटा? कहीं पे भी प्रेजेंट हो सकता है, है ना। रूट के ऊपर हो सकता है, रूट टिप पे हो सकता है, शूट टिप पे हो सकता है, लीफ के नीचे हो सकता है, हर जगह हो सकता है। बट एनिमल के अंदर ऐसा कोई भी सेल नहीं है जो कंटिन्यूअस डिवाइड हो, होते रहे, है ना। एनिमल के अंदर ऐसा कोई भी सेल नहीं है जो कंटिन्यूअस डिवाइड हो सके। Do you have a study the mitosis in onion tip? ना, अनियन तो हम खाते हैं, स्टडी कौन करेगा बे? It has 16 chromosome in each cell. आपको पता है कि करीब 16 इसके अंदर सेल होते हैं। Can you tell me how many chromosome will in G one? G one में कितना होगा? क्रोमोसोम विल बी सेम, है ना। आ, सब कैलकुलेट करके मुझे कमेंट करके बताना है, ऐसा नहीं कि हमें बताएं। तो some cell in adult animal do not appear exhibit an example in the heart cell. Heart cell कभी भी सेल डिवीजन में नहीं जाता है। Many other cell divided occasionally and needed to replace the cell has been lost because the injury or cell death. This, this cells do not divide it further, they exit the G1 phase. अगर जो सेल इंटरेस्टेड नहीं है डिवीजन में, अब जो लोग बच्चे इंटरेस्टेड नहीं है NEET को क्रैक करने में, वो आएंगे नहीं क्लास में। जो इंटरेस्टेड है वो आ रहे हैं, सुन रहे हैं, देख रहे हैं, समझ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, लगे हैं, तो जरूर वो क्रैक करेंगे। तो ऐसी सेल में जो इंटरेस्टेड नहीं है, they exit the G one phase and enter into the inactive stage and this is called quiescent phase, that is G naught phase. तो G naught phase in the inactive stage of the cell cycle, जहां पे सेल डिवीजन नहीं होता है, सेल डिवीजन नहीं होता है। Cell in this stage remain metabolically active but no longer proliferation and they are called so depending on requirement of the organism, and this is very important line. ठीक है, इससे क्वेश्चन मैंने आज पूछा भी था और NEET वाले भी क्वेश्चन इससे पूछते हैं। In animals mitotic division is only seen in diploid somatic cells. इसको भी याद रखिएगा कि एनिमल्स में माइटोटिक डिवीजन सिर्फ और सिर्फ सोमेटिक सेल्स में देखा जाता है। कुछ कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, ठीक है, मेल हनी बी है ना, ये कुछ एक्सेप्शंस होते हैं। Plant can show the mitotic division both. Plant में क्या होता है कि माइटोटिक डिवीजन दोनों somatic cells, mitotic division in both haploid और डिप्लॉइड सेल्स, हैप्लॉइड और डिप्लॉइड सेल में देखा जाता है। अब आइए एम फेज, जो कि एक्चुअल फेज है, जिसमें वाकई सेल डिवाइड होता है, जिसमें आता है हमारा prophase, metaphase, prophase, metaphase, anaphase, telophase, ठीक है।
अगर हम एक शब्द में इसे बताएं तो कैसे बताएंगे? प्रोफेज में पूरा कंडेंसेशन हो जाता है, एकदम कुछ दिखाई नहीं देता। जैसे अब ठंड का टाइम आता है ना, रमेश लोटा लेके जा रहा है, अरे कौन है भैया वहां पे, है ना, अपना काम करके निकल गया, वो दिखाई देगा थोड़ा ना, धुंध इतना है, कोहरा इतना ज्यादा है। तो प्रोफेज में ऐसे ही क्रोमोसोम बिल्कुल दिखाई नहीं देगा, गुजर पुजर होते हैं। मेटाफेज में सारे क्रोमोसोम एक लाइन में अरेंज हो जाएंगे। जैसे आप शादी में जाते होंगे, बैंड बाजे वाले एकदम लाल कलर का शेरवानी पहन के टुटू टुटू करते रहते हैं, एकदम एक लाइन में लग लग जाते हैं। बट दूल्हे के रिलेटिव बिल्कुल रेप्टाइल बने होते हैं ना, सड़क की सफाई करते हुए एकदम लेटते रहते नागिन डांस करते हुए निकल जाएंगे। मेटाफेज सारे क्रोमोसोम सारे बैंड बाजे वाले एक लाइन में इकट्ठे हो गए। फिर एनाफेज, अब बारी है जुदाई का, है ना। दूल्हे के दूल्हे के जितने भी रिलेटिव होंगे खा के निकल चुके होंगे, दुल्हन के जितने भी रिलेटिव होंगे खा के निकल चुके होंगे, ठीक है। तो यानी मतलब क्या हो रहा है, दुल्हन का रिलेटिव ये सारे क्रोमोसोम दुल्हन वाले अपने घर जा चुके हैं, दूल्हा वाले अपने घर जा चुके हैं, मतलब जा रहे हैं। बीच में बेचारे बच जाते हैं, दूल्हा का कोई खास रिलेटिव दूल्हा, पता चलो दूल्हा ही चला जाए, चलो हम खा के निकल लेते हैं, शादी कोई और कर लेगा, ऐसा नहीं मतलब दूल्हा रहेगा वे, उसे तो एक्साइटमेंट है, हाँ हमारी शादी हो रही है, दुल्हन भी रहेगी, कुछ लोग खास लोग रहेंगे, बाकी सब निकल जाते हैं। आजकल शादी ऐसी चल रही है। दैट इज कॉल्ड एनाफेज। और टीलोफेज, अब विदाई हो गई, दुल्हन विदाई हो गई, दूल्हे के घर आ गई, यानी क्रोमोसोम यहाँ सारे पहुंच गए, दुल्हन वाले यहाँ पहुंच गए, दूल्हे वाले यहाँ पहुंच गए। अब बारी है सेल डिवीजन की, साइटोकाइनेसिस हो गया, सेल साइकिल खत्म हो गया, सेल साइकिल खत्म। एक बच्चा लिख रहा है Mahendra Garg, sir it is sufficient to crack NEET. अबे बेटा इसी से NEET आता है, कहाँ से आता आते हैं भैया ऐसे लोग। So this is the most dramatic period of cell cycle involving the major recognition of the virtually all component of the cell. Since the number of chromosome in the parents and progeny cells are same, है ना, since the number of chromosome and parents of progeny are same, and this is called equational division. इसे इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं क्योंकि सारा चीज आ, बिल्कुल सेम होता है, ठीक है। इसके फेजेस हम देखते हैं सीधा प्रोफेज में। तो प्रोफेज में मैंने आपको बता दिया था क्या क्या चीजें हो रही हैं, कि सारे क्रोमोसोम कंडेंस हो रहे हैं, ठीक है। तो this is the first stage of karyokinesis. Karyo मतलब न्यूक्लियस बेसिकली डिवाइड हो रहा है ना, न्यू, हाँ, तो new DNA molecules formed are not distinct but intertwined. Prophase is marked by the initiation of condensation of chromosome material. Chromosome material बिल्कुल कंडेंस हो जाएगा, एकदम घुजुर पुजुर हो जाएगा, ठीक है। Chromosome material become untagged during the process of chromatin condensation, ठीक है। और ये मेन पार्ट होता है इसका, ठीक है, ये मेन पार्ट होता है। Chromosome material condensation to form a compact mitotic chromosome. Chromosome are seen is composed of two chromatid attached together in a centromere, ठीक है।
Centro, uh, centrosomes, centrosomes has the undergo the duplication during the interphase and they start move opposite pole of the each cycle. अब बात आती है, अच्छा इसमें क्या-क्या चीजें होती है। They do not, the cells at the end of prophase when view under the microscope, आपको क्या-क्या दिखाई नहीं देगा। दे डू नॉट, ये इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, they do not show Golgi complex, endoplasmic reticulum, nucleolus और nuclear envelope. This is very important, you have to know that, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है मेटाफेज की। मेटाफेज में सारे क्रोमोसोम इक्वेटर पे अलाइन हो जाएंगे, है ना, स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो जाएगा, स्पिंडल फाइबर सारे क्रोमोसोम को पकड़ लेगा। किससे पकड़ेगा? स्पिंडल फाइबर क्रोमोसोम का कौन से पार्ट से पकड़ेगा, बताइए, आंसर बताइए बेटा, ठीक है। तो complete dis, uh, disintegration of nuclear envelope mark to start the second phase of mitosis and hence the chromosome are spread through the cytoplasm of the cells. By this stage condensation of chromosome is completed. Condensation of chromosome यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, और आप क्लियरली इसे माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, ठीक है, क्लियरली माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। अगर क्रोमोसोम के पूरे स्ट्रक्चर को देखना है, मॉर्फोलॉजी को देखना है, तो this is the best stage. और देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि morphology of chromosome is most easily study in this phase, ठीक है। <clears throat> क्रोमोसोम, सारे chromatid which are held together by the centromere और small disc shape structure of the surface of centromere are called kinetochore, जहां से स्पिंडल फाइबर उसे अटैच करता है, स्पिंडल फाइबर उसे अटैच करता है। तो this structure serve a site of attachment of spindle fibre, site of attachment of spindle fibres to the chromosome move into the position of centre of the cells, ठीक है। तो metaphase is characterized by the all the chromosome coming in equator, all chromosome is coming in equator line with the one chromatid of each chromosome connected to the kinetochore of spindle fiber of one pole of sister chromatid connected by the kinetochore spindle fiber opposite pole. इस लाइन से क्वेश्चन आया, इस लाइन से क्वेश्चन आया, ठीक है, कि यानी ये कह रहा है कि क्रोमोसोम जो होता है, एक क्रोमोसोम जो होता है, तो क्रोमोसोम पे ये वाला पार्ट होता है, इसे काइनेटोकोर कहते हैं। और एक क्वेश्चन आया है, काइनेटोकोर कहते हैं, काइनेटोकोर कहते हैं, ठीक है। और इससे स्पिंडल फाइबर जुड़ता है, स्पिंडल फाइबर इसी से जुड़ेगा, स्पिंडल फाइबर इसी से जुड़ के उसको दो, मतलब एक इक्वेटर पे अलाइंड कर देगा, ठीक है, इक्वेटर पे अलाइंड कर देगा। And this is very important line. ऐसे सारे क्रोमोसोम एक इक्वेटर पे अलाइंड हो जाएंगे। So alignment of, alignment of, alignment of all, all chromosome at equator point, at equator line They call metaphase plate, इसे मेटाफेज प्लेट कहते हैं, ठीक है। अटैचमेंट याद रखिएगा, kinetochore is a very very important attachment. So, uh, yes, तो this is a metabolic, uh, metaphase plate, इसे प्लेट कहते हैं क्योंकि उसमें क्रोमोसोम सारे उस प्लेट पे अलाइन हो जाते हैं। क्या क्या फीचर है, तो स्पिंडल फाइबर्स का फॉर्मेशन पहले से ही हो चुका है और वो काइनेटोकोर से अटैच हो चुका है। NEET में आया हुआ प्रश्न है और आता है, ध्यान रखिएगा। सारे लोग सेंट्रोमियर डाल देते हैं। I understand कि सेंट्रोमियर से क्रोमेटिड अटैच हो रहा है, सेंट्रोमियर से बेटा, सेंट्रोमियर से क्या अटैच हो रहा है, क्रोमेटिड अटैच हो रहा है। बट अगर हम स्पिंडल फाइबर की बात करें, ध्यान दीजिएगा, स्पिंडल फाइबर की बात करें तो स्पिंडल फाइबर एक पॉइंट से अटैच होता है, उसे हम काइनेटोकोर कहते हैं। याद हो रहा है, काइनेटोकोर कहते हैं, and this is called spindle fibre. Spindle fibre, दोनों में फर्क है, दोनों में फर्क आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, दोनों में फर्क समझना पड़ेगा। तो chromosome, chromosome are move spindle equator and get aligned along the metaphase plate during the spindle fiber of both the plate, ठीक है, ये हो गया। अब एनाफेज पहले से ही मैंने शादी के तरफ बता दिया था। अब धीरे धीरे क्रोमोसोम सेपरेट होंगे, मतलब कैसे इसमें डायग्राम बनेगा देखिएगा कि इसमें अब क्रोमेटिड सेपरेट हो रहा है, देख रहे हैं, क्रोमेटिड ऐसे ऐसे सेपरेट हो जाएगा, length of spindle fibre reduce हो जाएगा, है ना, छोटे हो जाएंगे ना लेंथ ऑफ स्पिंडल। तो क्या क्या हो रहा है कि द क्रोमोसोम सेपरेट, क्रोमोसोम क्या हो रहे हैं बेटा, सेपरेट हो रहे हैं, length of, length of, length of spindle fibre, length of spindle fibre fibres reduce हो रहे हैं, ठीक है, रिड्यूस हो रहे हैं। And this is the best stage, this is the best stage, this is the best stage to study, to study shape of chromosome, shape of chromosome, shape के बारे में पढ़ सकते हैं क्योंकि इसमें वी और इन्वर्टेड वी बन जाते हैं, ठीक है, क्लियर है, वी और इन्वर्टेड वी बन जाते हैं। तो, uh, each chromosome arrange in metaphase split at the same time. Now refer to daughter chromosome, future chromosome begin. हाँ, मतलब हर एक लाइन को आपको इसमें मार्क नहीं करूंगा मैं, है ना, तो आप मेन मेन लाइन को हम करेंगे। Chromosome move away from the equator plate, centromere of each chromosome remain directed toward the pole, pole की तरफ जा रहा है क्योंकि this, this one is a pole, and hence the leading edge The arm of chromosome trailing behind and thus anaphase stage is characterized by characterized by following key centromere split and chromatid separate, chromatid separate हो गए, ठीक है। Chromatid move toward the opposite pole, opposite pole में जाने लगे। लेंथ ऑफ, बहुत सारी चीज इसमें नहीं लिखा है तो आपको ये समझ लेना है, length of spindle fibre reduce हो जाता है and this is the best stage to study the shape of the chromosome, ठीक है जी। नाउ टीलोफेज, टीलोफेज में क्या इवेंट होगा कि सारे के सारे क्रोमोसोम एक इक्वेटर प्लेट पे अलाइन हो जाएंगे like this. So all the all the chromosome all the chromosome get aggregate get aggregate aggregate toward pole, pole के तरफ, अपोजिट पोल या पोल के तरफ एग्रीगेट हो जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद साइटोकाइनेसिस होगा, यानी अभी तो हम कैरियोकाइनेसिस पढ़ रहे हैं, यानी डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस पढ़ रहे हैं। अब साइटोकाइनेसिस होगा, साइटोप्लाज्म में डिवीजन होगा और अलग अलग सेल डिवाइड हो जाएंगे। तो देखिए जरा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, तो this is the final stage of karyokinesis, that is division of uh, uh, nucleus, that is telophase. Chromosome have uh, reached their respective pole, decondensation and lose their individuality. अब आपको प्रॉपर क्रोमोसोम नहीं दिखाई देगा, क्रोमेटिड नहीं दिखाई देगा, सेंट्रोमियर नहीं दिखाई देगा, इतना घुचुर पुचुर दिखाई देगा। इसलिए यहाँ पे लिखा है loss of loss of their individuality. The individual chromosome can no longer seen each set of chromatin material and can collect its opposite pole. Opposite pole पे कलेक्ट हो जाएंगे। तो क्या की फीचर्स है? Key feature chromosome cluster at opposite spindle pole and their identify, मतलब कि उसका आइडेंटिटी लॉस हो जाएगा। क्रोमोसोम का आइडेंटिटी क्या है? उसके अंदर क्रोमेटिड मिलते हैं, सेंट्रोमियर मिलते हैं, टिप मिलता है, सब चीज मिलता है, जो कि यहाँ पे अब पॉसिबल नहीं है। Nuclear envelope develop around the chromosome cluster and each forming the two daughter nuclei. Nucleolus, Golgi complex, ER फिर से बन जाते हैं, इसको याद रखिएगा। And now the cytokinesis, that is division of cytoplasm. अब बारी है साइटोप्लाज्म डिवीजन की, अब टूटने की बारी है, डिवीजन की बारी है। तो इसमें दो चीज याद रखिएगा, cytokinesis take place in animals, in animals and plants, ठीक है, प्लांट्स। बता सकते हैं एनिमल में क्या बनता है, प्लांट में क्या बनता है? एनीवन कोई कमेंट करके बता सकता है एनिमल में क्या बनता है, प्लांट में क्या बनता है? तो कैसे याद रखें, प्लांट, प्लांट तो सेल, सेल प्लेट है ना, प्लांट सेल प्लेट बनता है। एनिमल में सेल फॉरोज बनते हैं, सेल फॉरोज बनते हैं। सेल प्लेट किसका मॉडिफिकेशन होता है? मिडिल लैमिना, ठीक है। तो धीरे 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 मिडिल लैमिना एक दूसरे को अप्रोच करने लगते हैं। दिल नहीं बना रहा हूं बे, धीरे धीरे अप्रोच करने लगते हैं और ऐसे करके अलग हो गए, जाओ, ठीक है। तो the middle lamina, middle lamina, middle lamina approach to each other, ठीक है। मिडिल लैमिना से आप ध्यान रखेंगे तो काम हमारा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी चीज़ मुझे नहीं लग रहा कि रेलेवेंट है, बट एक दो चीज़ें जान लेते हैं। In animal cells this is achieve by the appearance of furrows in the plasma membrane. तो सेल फॉरोज किस में बन रहा है बेटा? प्लाज्मा मेम्ब्रेन में बन रहा है। सेल प्लेट किसके अंदर बन रहा है? मिडिल लैमिना में बन रहा है। इसको याद रखिएगा, मैंने ऊपर आपको ये शब्द लिख दिए हैं जिससे रिवीजन करना आसान हो जाएगा। सो द फॉरोज, ये फॉरोज धीरे धीरे डीपन होने लगेगा, नीचे आते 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 अलग कर देगा, ठीक है। तो यहाँ है the furrows gradually deepen and ultimately join centre है dividing the cytoplasm into the two. Plant में आ, ऐसे ही होता है, प्लांट में सेल प्लेट बनता है और ये मिडिल लैमिना का वो होता है। The formation of new cell wall begin in the formation of simpler precursor that is cell plate that represented the middle lamina between the wall of the adjacent cells, ठीक है। और ये भी धीरे धीरे डीपर होके और फिर ये भी अलग हो जाता है, ठीक है। तो at the cytoplasmic division organelles, अच्छा साइटोप्लाज्म के दौरान क्या क्या चीज़ें होती हैं? At the time of cytoplasmic division जितनी भी छोटे छोटे ऑर्गेनीज होते हैं they can be separated, the mitochondria separated, ER separated, nucleolus separated, the organelles like mitochondria, plastid get distributed between the two daughter cells, ताकि दोनों सेल में बराबर बराबर चीज मिले, ऐसा नहीं कि एक में ज्यादा मिल जाए एक में कम मिल जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। माइटोटिस का क्या सिग्निफिकेंस है? जब हमें चोट लग जाती है तो हीलिंग प्रॉपर्टी का काम करता है, ठीक है। दिल पे चोट की बात नहीं कर रहे हैं बे, तो healing, healing, healing through, healing by healing, या healing injured cells, injured cells heal by, heal by mitosis process, mitosis process, ठीक, माइटोटिस प्रोसेस। जैसे आ, कभी आप देखेंगे किसी का मसल टू हट जाता है पूरा, तो धीरे धीरे वो हील होने लगता है, अपने आप घाव भरने लगता है, माइटोटिस प्रोसेस है, ठीक है। तो माइटोटिस और equational division usually restricted diploid cells, some lower plant and some special insect haploid cells divided through the mitosis. It is very easy understand to the significance of division of life as you agree. Mitosis usually production of diploid. Mitosis क्या करता है बेटा? Mitosis usually production of diploid daughter cells with identical genetic complement. Exactly same ही हो रहा है, है ना।
Growth of multicellular organism is due to the mitosis. Yes, this is a feature. जितने भी बड़े बड़े सेल्स हैं माइटोटिस से ग्रोथ होते हैं। Cell growth result in distribution ratio between the nucleus and cytoplasm and therefore it's become essential for the cell to division and restore the nucleoplasm, uh, nucleocytoplasmic ratio. A very significant contribution of mitosis is cell repair. Cell repair करता है, अगर हमें चोट लग जाती है तो उसे रिपेयर करेगा। Cells of upper layer of the epidermis, uh, cell lining of the gut, blood vessels, ये सारे जो है माइटोटिक्स की प्रक्रिया से हील होते हैं, है ना। अगर इनमें कोई चोट वोट लग जाए तो ये रिप्लेस होते हैं, ठीक है। Mitotic division are meristematic tissue, apical, lateral, ये सारे चीज़ रहते हैं प्लांट में, जो थ्रू आउट लाइफ इनमें डिवीजन चलता रहता है और उनका ग्रोथ होता रहता है। तो this is again another important line कि प्लांट में हर जगह माइटोटिक मेरिस्टेमेटिक सेल होते हैं जो हमेशा इसमें ग्रोथ के लिए सहायक होते हैं, ठीक है। नाउ मियोसिस की बारी आ गई। मियोसिस में आपको बस एक ही चीज़ मैं पढ़ाऊंगा जिससे क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो मियोसिस क्या है? दिस मियोसिस जो होता है, meiosis ensure the production of haploid phase of life cycle और sexually producing organism where the fertilize fertilization restore and diploid phases. मतलब बेसिकली ये जर्म सेल में मियोसिस होता है, जर्म सेल में ये देखा जाता है, मियोसिस जर्म सेल में देखा जाता है, ठीक है। और there is a reduction of chromosome number by the half resulting in production of haploid daughter cells. और मियोसिस को रिडक्शन डिवीजन कहा जाता है क्योंकि जब भी मियोसिस होगा वो चीज़ों को हाफ कर देगा, है ना, चीज़ों को हाफ कर देगा, ठीक है, चीज़ों को हाफ कर देगा। तो meiosis involve two sequential cycle of nuclear cell division called meiosis first and meiosis second, but only the single cycle of DNA replication. Meiosis first is initiated after the parental chromosome have replicated to produce an identical sister chromatid at the S phase. अब देखिए इसमें क्या करना है आपको मैं बता देता हूँ। ये देखिए meiosis first, meiosis second almost सब में सेम रहता है, बट यहाँ पे प्रोफेस फर्स्ट के बारे में हमें पढ़ना है और यही मैं पढ़ाऊंगा और यही आपको पढ़ना है, यही आपको पढ़ाऊंगा और यही आपको बेटा पढ़ना है, ठीक है। चलिए, तो प्रोफेस फर्स्ट में ये वाला चीज़ हम पढ़ेंगे, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकाइटिन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस, इसी से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, इसी से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो आइए लेप्टोटीन से शुरुआत करते हैं। ध्यान दीजिएगा, इवेंट याद करिएगा कि लेप्टोटीन में हो क्या रहा है। तो लेप्टोटीन में chromosome become gradually visible under the light microscope. Compaction of chromosome continue throughout the leptotene, that's all. दो इवेंट हो रहे हैं लेप्टोटीन में, इसमें क्रोमोसोम कॉम्पैक्ट हो जा रहा है, visible under the light microscope only, ठीक है, और मतलब कॉम्पैक्ट और ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो रहा है। जाइगोटीन में क्या हो रहा है बेटा?
जाइगोटीन में chromosome start pairing together and process is called synapsis. तो साइनेप्सिस में क्या होता है कि जो जो सेम क्रोमेटिड होते हैं वो आके अब यहाँ पे पेयर बना रहे हैं, है ना, पेयरिंग हो रहा है। This is called pairing and this is called synapsis. तो क्वेश्चन आता है कि साइनेप्सिस कहाँ पे होता है, तो साइनेप्सिस आपको जाइगोटीन में देखा जाता है। Such pair chromosome are called homologous chromosome. Electron microscope of this this electron microscope से जब देखेंगे तो आपको क्रोमोसोम साइनेप्सिस दिखाई देगा और आपको बहुत सारे कॉम्प्लेक्स दिखाई देंगे, बहुत सारे साइनेप्टिकल कॉम्प्लेक्स, बहुत सारे ऐसे ऐसे छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स आपको बने दिखाई देंगे। किसके अंदर, किसके अंदर बेटा कमेंट करके बताइए, किसके अंदर? जाइगोटीन के अंदर। तो जाइगोटीन के अंदर ऐसे सारे आपको कॉम्प्लेक्स दिखाई देंगे and this is called synaptomi synaptim synaptimal complex, synaptical complex, they are seen in zygotene, zygotene, ठीक है। अच्छा, इसको कैसे याद करना है? ला जरा पानी दे दे, ला जरा पानी दे दे। और क्या हो रहा है इसमें, इस फेज में, इस फेज में the complex form by the pair of synapse homologous chromosome called the bivalent और टेट्राइड, बाइवैलेंट और tetrad, and however this are more clearly visible on the next phase. The next phase is called pachytene. Next phase is called pachytene. तो पेकाइटीन में क्या क्या हो रहा है? During this phase, four chromatid of each bivalent chromosome become distinct and clearly, uh, uh, आप क्लियरली उसे देखेंगे तो ऐसे टेट्राइड में, ठीक है, टेट्राइड में आपको दिखाई दे रहा है, टेट्राइड में आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, टेट्राइड में ये दिखाई देगा आपको। This stage is characterized by appearance of recombination nodules. और जब मैं एग्जाम दे रहा था तो यही क्वेश्चन आया था कि रिकॉम्बिनेंट नोड्यूल्स कौन से स्टेज में बनते हैं और इसके लिए कौन से एंजाइम की जरूरत होती है, that is called recombinase. So this site which crossing over occur between non-sister chromosome of the homologous chromosome is pachytene. Crossing over का मतलब होता है exchange of genetic material between two homologous chromosome. तो क्रॉसिंग ओवर का डेफिनेशन क्या है ये आप जानते हैं। इसलिए सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनके ऑफस्प्रिंग डिफरेंट होते हैं वेरिएशन होता है, it is due to the this causes, and the causes is what, that is a crossing over. Crossing over is also is enzyme mediated process and the enzyme is called recombinase. इसके अंदर जो एंजाइम मीडिएटेड प्रोसेस है, क्रॉसिंग ओवर के लिए जो एंजाइम की ज़रूरत होती है उसे हम बोलते हैं recombinase. Crossing over lead to the recombination of genetic material of two chromosome. Recombination between homologous chromosome is completed by the end of pachytene, leaving the chromosome link by, मतलब ये आपको ध्यान में रखना है, this is called pachytene. अब हम आते हैं डिप्लोटीन के बारे में। डिप्लोटीन क्या है? डिप्लोटीन से सवाल पूछा जाता है। This is recognise by the dissolution of synaptical complex. जो जाइगोटीन में बहुत सारे कॉम्प्लेक्स बन रहे थे, अब ये हटने शुरू हो जाएंगे, है ना। दो होमोलोगस क्रोमोसोम आपस में चिपक जा रहे थे, साइनेप्सिस हो रहा था, कॉम्प्लेक्स बन रहा था, अब वो हटेगा। किस में हटेगा? डिप्लोटीन में। And tendency to the recombined homologous chromosome of bivalent separated from each other except the site of crossing over. इसमें आपको क्रोमोसोम एक्स शेप का दिखाई देगा और X shape structure is called chiasmata. और ये क्वेश्चन आठ बजे मैंने कराया था। In oocyte some vertebrate diplotene last for the month और year, this is the longest phase. ठीक। Now the next phase is called diakinesis. Diakinesis में क्या होता है? This is terminalization of chiasmata. Chiasmata हट जाता है and during this phase chromosome fully condense, chromosome are fully condensed and meiotic spindle assemble prepare to the homologous chromosome, और नेक्स्ट साइकिल के लिए वो तैयार हो जाता है। That's all about the cell cycle, trust me. Metaphase में again the metaphase second is also equivalent to the mitosis, जिसमें सारे क्रोमोसोम अलाइंड हो जाते हैं, स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो जाता है, स्पिंडल फाइबर काइनेटोकोर से अटैच हो जाता है। सारे देखेंगे ना, देखिए लिखा है काइनेटोकोर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, तो इसे मैं मुझे पढ़ाने की जरूरत नहीं है। एनाफेज में सारे क्रोमोसोम पोल की तरफ माइग्रेट हो जाते हैं। The length of spindle fibre will be reduces. ये देखिए the chromosome will be separated while the sister chromatid remain associated with the centromere. Telophase में सारे क्रोमोसोम इक्वेटर के पास अरेंज हो जाते हैं। इसमें भी देखेंगे तो एग्जैक्टली यही है, nucleus reappear, cytokinesis follow by this dyad structure almost are equal. ठीक है, prophase, metaphase, anaphase almost equal है। Just go to read once again, everything is almost same, there is a little bit change, find out the change कि क्या चेंजेस है। सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस, हम मियोसिस अगर नहीं होगा तो पूरे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो गैमेट्स बनते हैं, गैमेट्स पहले वो डिप्लॉयड होता है, 46 होता है, जब वो एन मतलब स्पर्म में जाता है तो 23, उधर से ओवम आता है 23, कंबाइंड होकर एक नया ऑर्गेनिज्म होता है। तो meiosis is the mechanism by which the conservation of the chromosome number of each species achieve across the generation to generation, and this result in reduction of chromosome number by half, increase the genetic viability population of the organism. और इवोल्यूशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर वेरिएशन नहीं होगा तो इवोल्यूशन नहीं होगा। That's all. तो ये वाला नोट्स हम भेज दे रहे हैं अभी आपको टेलीग्राम के ऊपर, आपके सामने ही भेज रहे हैं, और ये वाला नोट्स आपको भेज रहे हैं टेलीग्राम के अंदर। एंड आई होप कि you like this session. अब से हम लोग, अब से अब हम लोग जो है, अब से हम लोग आ, मिला करेंगे हर दिन बारह बजे। I hope कि आपने एंजॉय किया होगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा, है ना। आई एम रियली सॉरी कि कुछ लाइन को मैं बहुत डिटेल में समझा नहीं पाया, क्योंकि ये One Shot Series है, है ना, तो हर लाइन को मैं समझा नहीं पाया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। आप पढ़िए, अगर कुछ भी नहीं समझ में आया तो क्वेश्चन के थ्रू हम कर लेंगे। और।